नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Sahi Trade में। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Zerodha की एप्लीकेशन के थ्रू आप पैसे कैसे ऐड कर सकते हैं Zerodha के अकाउंट में। तो सबसे पहले हमें Zerodha में लॉगिन करना है। जैसे कि हमने यहाँ पे लॉगिन हमारा पहले से ही है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करते हैं आपको यहाँ पे नीचे पांच ऑप्शन दिखाई देंगे। वो वॉच लिस्ट है, ऑर्डर है, पोर्टफोलियो है, एप्लीकेशन है और आपके प्रोफाइल का एक सिंबल है। यहाँ पे आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है प्रोफाइल के ऊपर। जैसे ही आप प्रोफाइल पे क्लिक कर देते हैं आपके आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको fund, profile, setting, console, support, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई देती है। आपको क्या करना है, इसमें से इस फंड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फंड के ऊपर क्लिक कर देते हैं आपके सामने एक ऐड फंड और विड्रॉल का एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, यहाँ पे इक्विटी भी है, यहाँ पे कमोडिटी भी है। यहाँ पे आपको क्या कर, यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, इक्विटी में अगर आप पैसे ऐड करना चाहते हैं तो आपको इक्विटी सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे इक्विटी पे पहले से ही सिलेक्टेड है। अगर आपको आप कमोडिटी में ट्रेड करते हैं और आप कमोडिटी ट्रेडर हैं तो आप यहाँ पे कमोडिटी पे सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको वहाँ पे पूरा कमोडिटी का आपका अवेलेबल कैश कितना है, आपका फंड ऐड कितना है, यूज मार्जिन कितना है, ये सारी कमोडिटी की भी सेम चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगी। जैसे कि हम यहाँ पे कमोडिटी पे क्लिक करेंगे तो अभी देखिए कमोडिटी में मेरा कोई अवेलेबल मार्जिन नहीं है, अवेलेबल कैश नहीं है, यूज मार्जिन नहीं है, ये सारी जीरो है। यहाँ पे आप फंड कमोडिटी के लिए भी ऐड कर सकते हैं। फिलहाल हम क्या करेंगे, इक्विटी के बारे में देखेंगे। सेम प्रोसेस आप कमोडिटी के लिए भी कर सकते हैं। इक्विटी में हमें अगर फंड ऐड करना है तो सबसे पहले हमें ऐड फंड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड फंड के ऊपर क्लिक कर देते हैं यहाँ पे आपको ऐड फंड्स टू इक्विटी का विंडो ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अमाउंट यहाँ पे एंटर करना होता है। जितनी भी अमाउंट आपको डीमैट अकाउंट में ट्रांसफर करनी है या ऐड करनी है उसके लिए उतनी अमाउंट आपको वहाँ पे एंटर करनी होगी। तो यहाँ पे एंटर अमाउंट करनी है आपको, जैसे कि हम यहाँ पे करेंगे, मान लो मुझे यहाँ पे सौ रुपये ऐड करने हैं। आप मिनिमम सौ रुपये ऐड कर सकते हैं, मैक्सिमम आप कितने भी कर सकते हैं, लेकिन सौ के नीचे आप यहाँ पे ऐड नहीं कर सकते। तो हमने यहाँ पे सौ रुपये डाल दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे select bank account bank account करना होता है। यहाँ से क्या है कि मेरा एक ही बैंक यहाँ पे लिंक है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट हो गया है। मोस्ट ऑफ the जो लोग रहते हैं उनका एक ही बैंक वहाँ पे ऐड रहता है तो एक बैंक बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट हो, हो जाता है। लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दो बैंक लिंक वहाँ पे कर देते हैं, तो वहाँ पे उन्हें ऑप्शन मिल जाता है कि कौन से बैंक से आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। तो यहाँ पे हमने बैंक सिलेक्ट कर लिया है, बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है। उसके बाद दो, दोस्तों यहाँ पे पे फ्रॉम मतलब एक मेथड कि आप किस मेथड से पैसे वहाँ पे ट्रांसफ़र करना चाहते हो, ये आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। या आप यूपीआई ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मतलब आप आपकी यूपीआई आईडी जो होती है भीम ऐप्स के साथ जो कनेक्टेड होती है वो आईडी यूज़ करके भीम ऐप के थ्रू आप पैसे वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप गूगल पे भी, भी गूगल पे से भी पैसे ट्रांसफ़र करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
उसके बाद आप नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं। नेट बैंकिंग, आपका अगर बैंक का नेट बैंकिंग शुरू है तो आप वहाँ से भी लॉगिन करके पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और अदर्स में आप आरटीजीएस या एनईएफटी का यूज़ करके भी पैसे ऐड कर सकते हैं। आरटीजीएस और एनईएफटी के लिए आपको पहले Zerodha की पूरे जो डिटेल्स है, बैंक अकाउंट नंबर हो गया या फिर उनका आईएफएससी कोड हो गया और अदर जैसे बैंक कौन सा है, ये डिटेल आपको आपके बैंक के बेनिफिशियरी में ऐड करनी होती है। उसके बाद ही आप वो पैसे वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यूपीआई और जीपे के लिए जो ट्रांजैक्शन होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसके ऊपर कोई भी आपको चार्जेस एक्स्ट्रा नहीं लगाए जाते Zerodha की तरफ से। लेकिन आप अगर नेट बैंकिंग करते हैं तो नेट बैंकिंग के लिए आपको नौ रुपये पर ट्रांजैक्शन का चार्ज लगाया जाता है Zerodha की ओर से। आप जितने ट्रांजैक्शन करोगे उसके ऊपर आपको नौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज वो लगाएंगे। एनईएफटी और आरटीजीएस के लिए आपको बैंक की ओर से चार्ज लगाया जाता है। वो हर एक बैंक का अलग-अलग होता है। एचडीएफसी बैंक का अलग रहेगा, एक्सिस बैंक का अलग रहेगा, एसबीआई का अलग रहेगा, तो वो बैंक की ओर से लगाया जाता है, तो वो वेरी करता रहता है। तो इसी तरीके से यूज़ करके आप यहाँ पे फंड ऐड कर सकते हैं। यूपीआई के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको वीपीए डाल के, जैसे हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, यहाँ पे यूपीआई हम सिलेक्ट करेंगे तो सॉरी यूपीआई ट्रांजैक्शन इनिशिएट नहीं कर सकते यहाँ पे। नेट बैंकिंग देखते हैं हम। नेट बैंकिंग के लिए क्या करना होगा, जैसे ही आप नेट बैंकिंग पे क्लिक कर देते हैं या फिर कोई भी ऑप्शन यहाँ पे आप क्लिक कर देते हैं तो आपको एक छोटी सी विंडो फिर से ओपन हो जाती है। यहाँ आपको फिर से एक बार अमाउंट डालनी होती है। यहाँ से आपको सेगमेंट सेलेक्ट करना होता है दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे अभी क्या है, यहाँ पे आप इक्विटी डेरिवेटिव्स और करेंसी में पैसे ऐड कर सकते हैं। जैसे ही आप ड्रॉप डाउन सेलेक्ट करोगे यहाँ पे आप कमोडिटी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपको सेगमेंट सेलेक्ट करना होता है। अगर आपको इक्विटी में पैसे ऐड करने हैं तो आप इक्विटी सेलेक्ट कीजिए, कमोडिटी में ऐड करने हैं तो कमोडिटी सेलेक्ट कीजिए। तो यहाँ पे हम इक्विटी सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे आप बैंक का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमारा बैंक सिलेक्टेड है, यहाँ पे हम बैंक सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे भी आपको पूछा जाता है आप यूपीआई से करेंगे या फिर नेट बैंकिंग से, क्योंकि पहले हमने यहाँ पे नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया है या फिर यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आप नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे ये आपको नए प्लेटफॉर्म पे ले लेके जाएगा। वहाँ पे आपका बैंकिंग का पूरा लॉगिन और आईडी वहाँ पे आपको करना, ओपन करना होता है। जैसे ही आप वहाँ पे लॉगिन आईडी क्रिएट ओपन कर देते हो, वहाँ से आपको पैसे यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप नेट बैंकिंग के कर, के, के थ्रू कर सकते हैं। यूपीआई के साथ अगर करोगे तो आपको वीपीए डालना होता है, जो आपका आईडी होता है, भीम ऐप का आईडी हो गया, जीपे का आईडी हो गया, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे प्लेस करनी होती है। और उसके बाद वो अमाउंट और वीपीए डालने के बाद आपको गूगल पे पे या फिर भीम ऐप पे आपको एक अप्रूवल का मैसेज आ जाता है। वो अप्रूव करने के बाद ही आपके यहाँ पे पैसे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप ऐड कर सकते हैं फंड Zerodha में आसान तरीके से। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।